हेलो हेलो हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका मित्र vivek bajaj, co-founder StockEdge और Elearnmarkets का। दोस्तों, एक और face2Face emerge में आपका स्वागत है। इमर्ज का मतलब मैं उनको कवर कर रहा हूं इस सीरीज में जो इमर्जिंग स्टार है मार्केट में। इमर्जिंग स्टार का मतलब जो स्टार तो है ही, बट बहुत लोग उनको नहीं जानते हैं और हमने उनको डिस्कवर किया। हमारा एक इनिशिएटिव है कि हम हिडन लोगों को आइडेंटिफाई कर रहे हैं और उनका जो यूनिक trading स्टाइल है वो आपके सामने प्रेजेंट कर रहे हैं। ये पूरे एक्सरसाइज के अंदर में एक चीज पे हम ध्यान देते हैं कि जिनको भी हम बुलाएं उनका एक प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए, मतलब वो ये काम करके पैसे बना रहे हैं, और उसके अलावा उनकी स्ट्रैटेजी में लॉजिक होना चाहिए। कोई भी रैंडम काम कोई करके पैसा बनाएगा तो face2Face emerge के अंदर में हम जनरली अवॉइड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों, बहुत अच्छा जर्नी एक जा रहा है, मैं बहुत कुछ सीख रहा हूं। अभी तक तो मैं कुछ नामी लोगों से सीख रहा था, बट अब बहुत अननोन लोग हैं जिनसे मुझे सीखने का मौका मिल रहा है, तो मेरा सौभाग्य है। और मैं चाहता हूं कि आप भी इस इनिशिएटिव को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, और जितना आप लोगों तक इनको फैला सकते हैं प्लीज फैलाइए। पहली बार अगर आप मुझसे जुड़े हैं, इस चैनल से जुड़े हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बिकॉज मेहनत बहुत जाती है और जितना आप सब्सक्राइब करेंगे उतना हमें मोटिवेशन होगा, उतना हमारे काम को हम और फैला पाएंगे। दोस्तों, एक कम्युनिटी है, एक ऑक्यूपेशन है, कम्युनिटी नहीं कहूंगा, एक ऑक्यूपेशन है, एक प्रोफेशन है जिनके लोग मार्केट में बहुत छुपे रुस्तम हैं, चुपके से काम करते हैं और पैसा बना लेते हैं और बहुत ही अच्छा काम करते हैं। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं डॉक्टर्स की। डॉक्टर्स लगता तो है कि अपना ऑक्यूपेशन में लगे रहते हैं फुल टाइम, जो कि सही भी है। आज देखा जाए तो जान वो ही देते हैं, तो उनके बारे में जितना बोलूं उतना कम है। लेकिन इन दिनों काफी डॉक्टरों से इंटरेक्शन हुआ और वो चुपके चुपके मार्केट में पार्टिसिपेट करके पैसा भी बना रहे। तो आज एक डॉक्टर से इंटरेक्शन करूंगा, Dr. Patel से, जो अपने को बताएंगे कि वो कैसे मैनेज कर रहे हैं, डॉक्टर भी हैं और मार्केट से पैसे भी बना रहे हैं। डॉक्टर साहब कैसे हैं?
हाय हाय विवेक जी, कैसे हो आप? मैं बढ़िया हूँ।
मैं भी बहुत अच्छा हूँ, बहुत अच्छा हूँ। ये पटेल नाम में कोई जादू है लगता है। <laughs>
Right right या thank you very much Vivek ji.
और ऐसा क्यों है कि सारे डॉक्टर्स जो गुजरात में है वो सब trading करके बहुत पैसे बना रहे हैं, ऐसा क्यों?
नहीं, गुजरात में एक माइंडसेट ही रहता है ना, बिजनेस का एक माइंडसेट रहता है, तो वो बेसिकली trading और उसमें भी जो भी है वो मेन माइंडसेट ही रहता है, जो साइकोलॉजी जो होती है वो बहुत सारा इफेक्ट करती है उसमें।
हम्म।
राइट, तो thank you very much Vivek ji, आपने मुझे इनवाइट किया और मेरे जो एक्सपीरियंस और नॉलेज है वो शेयर करने का आपने मुझे अवसर दिया, उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू। और सबसे पहले मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेसन देना चाहूंगा कि आपने ये जो मुहिम चालू किया है कि जो फेस टू फेस और face2Face emerge से आप जो रिटेल ट्रेडर्स जो होते हैं हमारे जैसे कि जिनको बहुत सारा नॉलेज जो इतना नहीं होता है, तो हम ट्राई करते हैं कि कैसे सीख पाए, कैसे सक्सेसफुल बन सक, कैसे सक्सेसफुल बन सके। तो आपके जो वेब या तो आपका जो प्रयास है वो बहुत ही सक्सेसफुल है।
जी।
आप थिंक आप तो आप सेंचुरी भी लगाने वाले हो उसमें। <laughs> या so it's very great pleasure and honour for me.
जी जी। Thank you, it's my pleasure. और Face2Face Emerge का एक ही ऑब्जेक्टिव है गौरव साहब की मोटिवेट करना लोगों को। एक्चुअली स्ट्रैटेजी शेयर करना वो मेरा कभी भी ऑब्जेक्टिव ना है, ना रहेगा, ना था। मैं चाहता हूं कि लोग मोटिवेट हो जाएं कि गौरव जी कर पा रहे हैं तो हम क्यों नहीं कर पाएंगे, तो क्यों ना हम भी इस पाथ में उतरे।
Exactly.
और आपके चेहरे का स्माइल और चमक देख के लग रहा है कि आप अच्छे से सेटल्ड है इस काम में।
हाँ, नहीं, I by professional I am dermatologist, तो स्किन स्पेशलिस्ट जो होता है <laughs> उनका काम ही ये रहता है कि स्किन जो होती है that is our main presentation.
अच्छा, वो <laughs> सही बात है, सही बात है। <laughs> जैसे लोग mark to market, mark to market की बड़े-बड़े शीट्स दिखाते हैं ट्विटर पे, क्योंकि वही एक सक्सेसफुल ट्रेडर का प्रेजेंटेशन है, वैसे ही आपके चेहरे की चमक आपकी प्रोफेशन का प्रेजेंटेशन है।
<laughs> हमेशा यंग रहना चाहिए।
हाँ। <laughs>
Right right right,
तो स्वीट ऑफ यू. तो Doctor साहब, आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं और आपने मुझे बताया था कि आप फुल टाइम नहीं करते हैं, आप पार्ट टाइम।
thank
मेन आपका ऑक्यूपेशन ऑब्वियसली लोग आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आप अपना मेन जो प्रोफेशन है उसको कंटिन्यू करेंगे, बट आप part टाइम ऑप्शंस में ट्रेड करके पैसा बनाते हैं, ये मुझे बड़ा एक्साइट किया।
exact. पार्ट टाइम में नहीं बोलूंगा मैं, उनको बोलूंगा very fraction of time. Okay, जो भी मैं यूज कर रहा हूँ it takes around ten to fifteen minutes a day, उससे ज्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि स्पेसिफिक जो मेन बिजनेस होता, मेन हमारा जो काम है उसको हम कॉम्प्रोमाइज बिल्कुल नहीं कर सकते।
<laughs> अच्छा, हाँ, क्या बात। जी जी जी।
राइट, तो बहुत ही कम से कम।
Doctor साहब, मैंने एक चीज देखा Doctor साहब, सॉरी आपको बीच में इंटरप्ट किया मैंने, कि मैंने जो अभी तक जितने face2Face emerge किए ना, सारे लोग पार्ट टाइम और पार्ट टाइम में नहीं फ्रैक्शनल काम कर रहे हैं।
ओके ओके,
जैसे इसके पहले गेस्ट आए थे, वो खाली एक्सपायरी वाले दिन वो भी 10 मिनट के लिए आते हैं, ट्रेड करके चले जाते हैं और मंथली 3% 4% रिटर्न जनरेट करते हैं। मुझे खुद कॉम्प्लेक्स हो गया था, बाप रे ये क्या तरीका हुआ, हम तो दिन भर लगे रहते हैं, ये तो सिर्फ एक्सपायरी वाले दिन थोड़े टाइम के लिए आते हैं। आपका भी कुछ ऐसा ही है क्या?
मैं मोस्टली डेली करता हूँ सर। ओके, इंट्रा डे में डेली उसमें रहता है।
अच्छा
ओके, मॉर्निंग में और फिर इवनिंग टाइम में, दो टाइम में ही ज़्यादा कुछ रहता है। बाकी in the in between time में कुछ करने का होता नहीं है, वो मार्केट पे ही हम छोड़ देते हैं।
जी, बहुत सही है। तो आप है ना आज बड़ा सुंदर सा प्रेजेंटेशन हमारे लिए बनाए हैं, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था वेरी ऑनेस्टली, इतना प्यारा प्रेजेंटेशन, इतना एग्जॉस्टिव प्रेजेंटेशन और अपडेटेड प्रेजेंटेशन।
Okay,
मतलब आज का डेटा लेके ही आपने प्रेजेंटेशन में हमको एग्जांपल्स दिया है, तो very very thank you for that कि आपने समय निकाल के प्रेजेंटेशन हमारे लिए बनाया। तो चलें उस प्रेजेंटेशन के अंदर में, नहीं नहीं थोड़ा सा, नहीं नहीं रुके रुके, थोड़ा सा आपके बारे में और जानते हैं।
it's my pleasure.
मतलब यू लुक वेरी यंग, लेकिन देखिए आपका लुक्स डिसेप्टिव हो सकता है बिकॉज आप स्किन Doctor है, तो आप कुछ भी लुक किसी भी एज पे रख सकते हैं।
<laughs>
तो मुझे बताइए कि आपका कैसा रहा है journey, when did you complete your medical and since how have been you practicing medical?
Actually मैंने uh, 2009 में कंप्लीट किया मेरा मेडिकल एजुकेशन जो रहता है वो। एक्चुअली मेडिकल एजुकेशन अराउंड आपको 10 इयर्स तो मिनिमम चाहिए ही होते हैं कि जो भी आप स्पेशलिस्ट बन सको मेडिकल एजुकेशन, वो भी सिर्फ डिग्री के लिए, आपके पास एक्सपीरियंस तो इतना नहीं रहता है।
जी। हम्म।
ओके, तो ज्यादातर ट्रेडर में क्या होता है कि हम पहले दूसरे दिन से ही एक्सपेक्ट करते हैं कि हम एक्सपर्ट बन जाए।
हम्म।
राइट। तो 2009 में कंप्लीट हुआ मेरा, फिर मैंने प्राइवेट प्रैक्टिस स्टार्ट किया। तो इनिशियली तो जब प्राइवेट प्रैक्टिस पे ध्यान होता है तो और कुछ भी नहीं होता है, मेन टारगेट यही रहता है कि हम प्रैक्टिस कैसे जमाएँ। तो उन दिनों में मैं क्या करता था कि जो भी सक्सेसफुल डॉक्टर्स जो थे कि जो हमारे फील्ड में काफी अच्छा काम कर रहे थे, उनसे मैं मिलता था।
हम्म। हम्म।
दूसरे जो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनसे मैं पूछता था कि ये ऐसा ये क्या कर रहे हैं कि जिससे इनका इतना सक्सेसफुल प्रैक्टिस है। तो मोर और लेस जो भी डॉक्टर्स थे उनकी दो तीन क्वालिटी ऐसी थी कि वो सब में कॉमन थी।
हम्म।
तो उससे मैंने इंस्पायर किया और प्रैक्टिस और वो स्टार्ट की, फिर बहुत उसमें भी सक्सेसफुल रहा। तो उसके बाद मेरे एक पेशेंट थे, वो म्यूचुअल फंड के डिस्ट्रीब्यूटर थे, तो उन्होंने बोला कि Doctor साहब आप इतना कर रहे हो तो कुछ इन्वेस्ट भी करिए।
अच्छा।
तो वो काफ़ी अच्छे फ्रेंड भी थे, तो उन्होंने किया कि आप स्टार्ट एसआईपी कर दो। तो मैंने 2012 के अराउंड में एसआईपी स्टार्ट कर दिया। फिर मुझे लगा कि मैं पैसे दे रहा हूँ तो मुझे तो जानना ही पड़ेगा कि ये पैसे कहाँ जा रहे हैं, कितना उसमें एक्सपेंस हो रहा है। तो फिर उसमें धीरे धीरे अंदर आया। तो मैंने बोला भाई मुझे जानना है तो क्या करना पड़ेगा? बोला ये तो फाइनेंशियल एडवाइजर का काम है, आप नहीं कर पाएँगे। मुझे लगा फाइनेंशियल एडवाइजर मैं क्यों नहीं कर पाऊँगा। तो फिर मैंने क्या किया, जो एनआईएसएम की एग्जाम होती है फाइनेंशियल एडवाइजर की, वो मैंने पास आउट कर दी, क्योंकि वो मैं पर्टिकुलरली कुछ भी जानना है तो हमें बेसिक उसकी जो थियरी है वो तो जानना ही पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो डायरेक्ट ही हम घुस जाएँगे बीजे विदाउट एनी नॉलेज तो वो सही नहीं रहेगा।
हम्म।
तो मेरा ये रहता है कि कुछ भी कहीं पे भी जाते हैं तो उसका पहले नॉलेज होना चाहिए, उसमें क्या होता है, कैसे ये फंक्शन होता है, वो जरूर रहता है।
हम्म।
फिर धीरे धीरे करके 2017 के अराउंड्स में मैंने ऑप्शंस और जो डेरिवेटिव्स मार्केट है उसमें भी काम करना चालू किया।
हम्म।
लेकिन इनिशियल यही रहता था कि थोड़ा प्रॉफिट होता था, ज़्यादा लॉस होता था। फिर धीरे धीरे स्टेज पे थोड़ा प्रॉफिट हुआ, थोड़ा लॉस हुआ, लॉस कंट्रोल करना स्टार्ट हो गया। और अब थोड़ा थोड़ा करके ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है, लॉस कम हो गया है। तो वो जो एक इवेल्युएशन रहता है वो हो गया है।
बहुत सही। अ, मैं हमेशा बोलता हूँ कि एक प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल में डिफरेंस ये है, लोग बोलते हैं ना कि प्रोफेशनलिज्म होनी चाहिए, तो जो डिफरेंस है जो पढ़े लिखे इंसान में और जो थोड़ा पढ़ाई लिखाई नहीं किया, वो यही है कि पढ़ा लिखा इंसान हमेशा आगे बढ़ने की सोचता है कि यार ये मैं क्यों नहीं सीख सकता हूँ, ये मैं क्यों नहीं सीख सकता हूँ, ये जो क्वेश्चन है ना हमारे अंदर हमेशा कि ये मैं क्यों नहीं कर सकता हूँ, इसमें इतनी बड़ी बात क्या है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
तो आपने Doctor होके भी इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी का एग्जाम देके पास किया, तो this is a sign of a very very you know forthcoming proactive professional.
या
तो इंटरेस्टिंग। तो अभी मैं आपके साथ में स्क्रीन शेयर
या उसमें अंदर से एक पैशन होना ही चाहिए। एक बात बताऊंगा विवेक जी कि एज ए Doctor हूँ तो, तो जो भी ट्रेडर्स और जो stock market में होते हैं ना, तो उनका जो माइंड होता है वो कॉन्स्टेंटली एक्टिव रहता है, तो उसकी वजह से एक डिसीज आता है, अल्जाइमर्स डिसीज होता है।
हाँ, हाँ। हम्म।
वो जनरली जो एक्टिव ट्रेडर्स होता है उनको कभी नहीं होता, वो 80-85 के हो जाते हैं ना, तो भी उनको कभी होता नहीं है, तो that is beneficial for us.
हाँ।
<laughs>
Absolutely. My father, he is 75 year old and, uh, and he is active trader.
Okay, right,
तो not because he loves trading, uh, मतलब पता नहीं पैसे तो बहुत ज्यादा नहीं बनाते हैं बिकॉज रिस्क एपेटाइट धीरे धीरे कम हो जाती है उस एज में, बट उनको बीमारी नहीं लगी क्योंकि वो trading करते हैं।
right, एग्जैक्टली.
ये बहुत इंपॉर्टेंट।
तो माइंड या माइंड का एक्टिव होना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट जो है ना वो बहुत ही अनफॉर्चुनेटली इंडिया में ट्रेडर्स जो होते हैं वो साइकोलॉजी एस्पेक्ट को जो है वो इतना ध्यान नहीं दे पा रहे हैं।
हम्म।
उनका मेन होता है कि सिस्टम किसी ने ये बोला तो डायरेक्टली वो एक्सेप्ट ही कर देते हैं और फॉलो करते हैं, तो वो थोड़ा गलत है।
हम्म। हम्म। जी जी जी। चलिए Doctor साहब, आपका स्क्रीन शेयरिंग करता हूँ। वैसे आप पटेल हैं और हमारे एक face2Face में मितेश पटेल जी भी आए थे।
हाँ, मितेश जी है, हाँ।
आप, आपके बोलने की स्टाइल और उनकी बोलने की स्टाइल में बहुत सिमिलैरिटी है।
<laughs> और टोन थोड़ा रह जाता है ना सर।
जी जी जी। प्रेजेंटर मैंने आपको बना दिया।
हाँ, एक ही मिनट उसमें।
हाँ, दिख रहा है।
ओके, स्टार्ट कर दूं सर?
नहीं Doctor साहब, इसके पहले वाली स्लाइड में बहुत अच्छी बात है, वो मैं मिस नहीं करना चाह रहा हूँ। खासकर ये दूसरा नंबर जो बुलेट है ना, इस पे बात कीजिए थोड़ी देर।
Okay okay okay, right, start कर दूं सर?
जी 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 जी।
ओके, सो बाय प्रोफेशनल मैं Dermatologist हूँ और पिछले तेरह साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। सो मेनली मैं जो बिलीव करता हूँ वो लॉ ऑफ कर्मा और लॉ ऑफ अट्रैक्शन में रहता है। लॉ ऑफ कर्मा में ये रहता है कि आप किसी भी एक्सपेक्टेशन के बिना आप कोई भी काम अच्छा करेंगे, दूसरे की हेल्प जब करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं कोई भी टाइम पे आपको जो है उसका रिटर्न मिलेगा और that will be surprising return. तो ये जो है हमें रिटर्न के एक्सपेक्टेशन से नहीं करना है, अपना जो है हेल्पफुल दूसरे ये जो है अपने रिटर्न के एक्सपेक्टेशन से नहीं करना है, दूसरे के हेल्प के लिए ही करना है। और दूसरा लॉ ऑफ अट्रैक्शन, हमारे माइंड में एक स्पेसिफिक एनर्जी लेवल होता है, तो आप जो भी चीज़ पे फोकस करते हो वो आपसे अट्रैक्ट होती है। तो आप, आपको बहुत ही ध्यान रखना है कि आप कौन सी चीज़ पे आप फोकस कर रहे हो, कौन से बारे में सोच रहे हो। तो हमेशा आप पॉजिटिव सोचिएगा तो उसमें काफी इफेक्ट रहेगा इसका। और मेरा एक यूट्यूब चैनल भी है जिससे मैं आप, जो भी मेरा एक यूट्यूब चैनल भी है जिससे मैं बहुत सारे लोगों को स्किन और हेयर रिलेटेड जो प्रॉब्लम होता है उनके बारे में मैं शेयर करता हूँ मेरा नॉलेज। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट मेरा एक हॉबी है कि बुक्स रीडिंग करना। मैं बहुत सारी बुक्स रीडिंग की है और trading और वो सीखने के लिए मैंने जो face to face video series जो है उसमें से बहुत सारा मैंने सीखा है। स्पेसिफिक जो मितेश पटेल जो है, फिर दूसरे जो योगेश भाई नंदा है और कुलदीप रंधावा जो करके है, उनसे मैंने बहुत सारा कुछ सीखा है। और सबसे इंपॉर्टेंट कोई भी आप बिजनेस में है तो exercise, meditation and gratitude practice जो है वो बहुत ही, ये तीन पिलर्स होते हैं आपके कोई भी सक्सेसफुल बिजनेस में। सो, मैं जो कर
फैंटास्टिक। ठीक है सर जी, आगे बढ़िए। सॉरी मैं बीच बीच में अपने रिएक्शंस देता रहूंगा, माइंड मत कीजिए।
हाँ श्योर श्योर सर, तो मुझे पता भी चलेगा क्योंकि वो दिख नहीं रहा ना मुझे। राइट, ओके।
हाँ जी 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 जी।
सो मैं जो करता हूँ specific bank nifty option writing strategy करता हूँ। सो ये बहुत ही simple rule based option strategy है।
हम्म।
पिछले पंद्रह मंथ से मैं ये स्पेसिफिक स्ट्रेटेजी कर रहा हूँ और वो every week and every month में ये पॉजिटिव रिजल्ट उसने दिया है।
हम्म।
और ये बहुत ही सिंपल, प्रॉफिटेबल एंड पीसफुल है।
हम्म।
पीसफुल होना बहुत ही जरूरी है क्योंकि अगर आप कोई भी स्ट्रेटेजी लेके अगर आपका माइंड जो है वो पीसफुल नहीं रहेगा तो उसका जो आउटकम है वो थोड़ा डिस्टर्ब हो जाएगा।
हम्म।
तो ये मेरा मैजिक मंत्र रहता है कि little by little a little becomes a lot.
हम्म हम्म।
Means जो हम हिंदी में जो बोलते हैं कि बूंद बूंद से ही सागर बनता है।
हम्म।
ओके, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
तो कोई भी आप trading प्लान बनाते हो तो ये आपको बहुत ही ध्यान रखना है कि जो trading प्लान जो है वो आपका personal style, psychology and goal के अनुकूल होना चाहिए।
हम्म।
उसमें specific entry, exit point and loss price होना चाहिए।
हम्म।
सो ये जो वॉरेन बफेट जी का जो है कि risk come from not knowing what you are doing, ये बहुत ही आपको इसको समझना जरूरी रहता है।
हम्म। हम्म।
सेकंड, वान थाइप जो है वो साइकोलॉजी पे बहुत ही ध्यान देते हैं। उनका कहना है कि you do not trade the market, instead you trade the belief about the market. अभी आप दस लोगों को क्या पूछेंगे कि अभी क्या लगता है मार्केट का क्या होगा, कोई बोलेगा कि नहीं मार्केट तो अभी तो थोड़ा डबल टॉप बना के नीचे आ गया है तो तो नीचे ही जाने वाला है।
सही।
दूसरा बोलेगा नहीं नहीं अभी तो बुल रन की शुरुआत ही हुई है। तीसरा बोलेगा कि कंसोलिडेशन। तो हर एक की जो बिलीफ होती है उनके अराउंड वो बोलते हैं।
हम्म।
सो, ये आपको बहुत ही समझना जरूरी है कि जो भी आप ट्रेड कर रहे हो वो आपकी बिलीफ के अनुसार है।
हम्म।
तो बिलीफ को आपको आइडेंटिफाई करना बहुत ही जरूरी है।
हम्म।
तो जब भी आप trading अपना प्लान बनाते हो तो आपको बिलीफ सिस्टम जो है उसमें इन्वॉल्व करना है।
हम्म।
आपका नेचर क्या रहता है उस पर और आपका प्रोफेशन पे। सपोज मेरा प्रोफेशन Doctor है तो मैं बहुत ज्यादा टाइम नहीं दे सकता, तो कम से कम टाइम में हम कैसे उसमें इन्वॉल्व हो सके वो देखना जरूरी है। दूसरा कि आपको सिस्टम पे पूरा फेथ होना चाहिए, आप उसको अंडरस्टैंड भी करना बहुत ही जरूरी होता है।
हम्म। हम्म।
जब भी आप ये सिस्टम को जब भी आप ये सिस्टम को फॉलो करते हैं तब आपको कोई भी टाइप की एंजाइटी, फ्रस्ट्रेशन, फियर, होप कैसा कुछ होना नहीं चाहिए। अगर ये कुछ भी होता है तो ये साइकोलॉजिकल इंडिकेटर है कि आप जो कर रहे हो वो सही नहीं है।
हम्म। हम्म।
भगवान ने हमारा बॉडी ऐसा बना है कि कुछ भी होता है तो वो तुरंत सिम्टम्स दे देता है। तो अगर ऐसा कुछ भी होता है तो ये आपका सिम्टम्स है कि आपकी जो प्लान है, पोजीशन साइज है, कहीं ना कहीं कुछ गलत है। ओके, और जो भी स्ट्रेटेजी रहती है वो इजीली एग्जीक्यूट हो ऐसी होनी चाहिए।
हम्म।
तो जनरली मैं ऑप्शन trading ही करता हूँ और उसमें बाइंग जो है वो कभी मेरी बिलीफ ये है कि बाइंग में पैसा नहीं बनते हैं।
हम्म।
बाइंग अगर मैं करता हूँ तो हेजिंग के अनुसार ही रहता हूँ। ये आप सुनिए, ये मेरी बिलीफ है। अगर आप पैसा जो है वो बाइंग करके भी कमा रहे हो that means you are very expert. तो ये जो भी मैं बता रहा हूँ मैं अपनी बिलीफ के अनुसार बता रहा हूँ, तो प्लीज आप ये नोट करिएगा।
हम्म। हम्म।
तो option selling जो है वो उसको ऑप्शन राइटिंग भी बोलते हैं, तो हमेशा उसकी एज होती है। आप face2Face सीरीज के बहुत सारे पहले वीडियो आपने देखे होंगे तो शब्द का ये बोलना है कि उसमें 75% से भी ज्यादा जो ऑप्शंस होते हैं वो वर्थलेस होते हैं, मीन्स वो जीरो ही एक्सपायर होते हैं।
हम्म। हम्म।
इसमें आपका जो मार्जिन है वो थोड़ा ज्यादा चलता है। अब इसमें थियोरेटिकली अनलिमिटेड लॉस होता है। अब ये जो है जो भी एक्सपर्ट जो होते हैं, जो मार्केट के बड़े प्लेयर होता है, उन्होंने ऐसा बना दिया है कि रिटेल प्लेयर को यही लगता है कि भाई इसमें तो अनलिमिटेड लॉस है, ये हमें करना ही नहीं है।
हम्म।
ओके, और रिस्क का, और there is a risk of gap up and gap down.
हम्म। हम्म।
तो bank nifty में मैं मंथली एक्सपायरी नहीं करता हूँ, वीकली एक्सपायरी में ही जाता हूँ। और टाइम इज मनी, तो मैं जो भी मार्केट में टाइम दे रहा हूँ तो उसमें इतना मिलना ही चाहिए। अदरवाइज मैं ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करूंगा और उसके सामने मेरा जो बेसिक जो बिजनेस है, मेरा जो बेसिक जो प्रोफेशन है, उसमें मैं कॉम्प्रोमाइज करूंगा तो वो नहीं चलेगा।
हम्म।
तो टाइम डिले जो थीटा जो होता है वो हमारा फ्रेंड है, और वही एक ऐसा है कि जो हमेशा धीरे धीरे वो डिके होता रहता है।
हम्म।
अब ज्यादातर यही मानना होता है कि जैसे ऑप्शन जो होता है उसमें टाइम डिले जो होता है वो टाइम डिके ही होता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है।
हम्म। हम्म।
इसमें जो दूसरे जो ग्रीक्स होते हैं थीटा, डेल्टा, गामा वगैरह, वो भी डिके होते हैं। तो actually it's a Greek decay strategy. तो इसमें मैं क्या करता हूँ कि जो भी इंट्राडे ऑप्शन स्ट्रेटेजी जो रहती है उसमें रिस्क रहता है, तो उसमें हेजिंग करके जो अनलिमिटेड लॉस होता है उसको हम जो है मिटिगेट कर देते हैं, और दूसरा हम स्टॉप लॉस भी उसमें प्रोवाइड करते हैं। नए जो मार्जिन रूल्स आए हैं उसमें जब भी हम पोजीशन को हेज करते हैं तो उसका जो मार्जिन रिक्वायरमेंट है वो काफ़ी कम हो जाता है। इंट्राडे की वजह से गैप अप और गैप डाउन का कोई सवाल नहीं रहता है, और एक्सेलेंट थीटा डीके जो होता है वो मार्केट के आवर्स में भी होता रहता है। तो टाइम डीके जो रहता है वो जो करंट वीक की एक्सपायरी होती है उसमें फास्ट होता है, तो जनरली मैं जो करंट वीक की एक्सपायरी है उसमें ही ट्रेड करता हूँ। स्ट्रेडल और स्ट्रेंगल जो होता है, जैसे आप जानते ही होंगे, तो स्ट्रेडल जो है वो एक्सपर्ट और जो फुल टाइम करते हैं उनके लिए काम रहता है। स्ट्रेंगल जो है वो पार्ट टाइम के लिए वो बेस्ट रहता है। अभी जो मार्जिन के जो रूल्स चेंज हुए तो उसमें iron condor जो होता है वो बढ़िया रहता है। अब ये जो स्ट्रेटेजी है वो
जी जी जी, कंटिन्यू कंटिन्यू सर, मैं हूँ।
Okay okay sir. So चलो अब हम चलते हैं स्ट्रेटेजी के लिए। तो weekly bank nifty option selling.
नहीं इसके पहले वाला स्लाइड सर, एक मिनट, iron condor वहां पर अटक गए हम।
Okay okay okay.
हाँ हाँ हाँ, प्लीज बोल लीजिए।
तो iron condor स्ट्रेटेजी जो है जो अभी मैं यूज करता हूँ, क्योंकि मार्जिन रूल्स के हिसाब से जो डीप ओटीएम ऑप्शन जो होते हैं उसको मैं बाय करता हूँ। पहले मैं स्ट्रैंगल यूज करता था, लेकिन अभी जो है वो डीप ओटीएम बाय करके वो अभी iron condor में कन्वर्ट हो गए और ये बहुत ही कंजर्वेटिव है। तो आप देखिए कि iron condor यूज कर रहे हैं, वो भी इंट्राडे में यूज कर रहे हैं और वो भी स्टॉप लॉस के साथ यूज कर रहे हैं। तो ये जो ट्रिपल प्रोटेक्शन है वो हम दे रहे हैं।
अच्छा।
जैसे कोरोना में भी बोलते हैं कि आपने वैक्सीन भी लगवा लिया, मास्क भी पहन लिया और रेगुलर सैनिटाइज करते तो वो उसमें आपका चांसेस कम रहते होने का, ऐसे ही ट्रिपल प्रोटेक्शन हमने बना लिया है।
हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि जो प्राइस होती है दैट इज गॉड, भाव भगवान से जो गुजराती में हम बोलते हैं। तो मेरा जो है मेन कंसर्न प्राइस ही रहता है, उसमें जो भी ग्रीक्स होते हैं वो मेरे लिए कोई मैटर नहीं करते हैं।
हम्म।
तो मैं ग्रीक्स जो होता है trading के टाइम पे उसको कैलकुलेट नहीं करता हूँ।
हम्म।
रूल्स जो होते हैं वो बहुत ही जरूरी है, आपको डिसिप्लिन जो है वो रखनी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि और जो भी आप रूल्स बनाते हो, जो प्लान बनाते हो, उसमें कांस्टेंट आप इम्प्रूव भी कर सकते हैं।
हम्म।
तो ये जो स्ट्रेटेजी है उसको मैं 2020 स्ट्रेटेजी बोलता हूँ। ये स्ट्रेटेजी में आपको क्या करना है कि जब भी मार्केट ओपन होता है तो 9:15 के अराउंड आपको bank nifty की जो ऑप्शन चेन है उसको ओपन कर देना है और आपको ऐसी स्टॉक और आपको ऐसी स्ट्राइक ढूंढनी है कि जिसकी जो वैल्यू है, जिसका प्राइस है वो 20 के अराउंड है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो 20 भी होगा या उसके एक दो ऊपर नीचे जो रहते हैं उसको आपको ढूंढ ढूंढ के आपको वॉच लिस्ट में उसको ऐड कर देना है।
हम्म।
और दूसरी जो स्ट्राइक प्राइस जो रहती है उसकी जो वैल्यू 4 से 5 होती है वो आपको उसमें ऐड कर देनी है।
हम्म। ओके।
कई कई ब्रोकर्स जो है वो डायरेक्ट आपको ऑप्शन चेन में से भी trading करने का ऑप्शन देते हो तो वो भी आप कर सकते हैं।
हाँ।
तो सबसे पहला आप,
मेरे आप बोल रहे हैं कि बीस रुपए का प्रीमियम, बीस रुपए का प्रीमियम और साढ़े पांच रुपए प्रीमियम।
हाँ, 20 रुपये का प्रीमियम।
ओके,
ओके, तो फिर से बोलूँ सर कि हाँ, दोनों आउट ऑफ द मनी।
तो ये दोनों आउट ऑफ द मनी ना? ठीक।
तो सबसे पहले जो एंट्री में हम करेंगे कि जो डीप ओटीएम जो पुट एंड कॉल ऑप्शन जो हमने वॉच लिस्ट में डाले हैं वो 9:25 टू 9:30 एएम जो होता है उस टाइम पे हम देख लेंगे कि कौन से कॉल और पुट ऑप्शन जो है उसकी वैल्यू 4 से 5 के राउंड में है।
जी।
तो जो भी प्रीमियम जो 4 या 5 के राउंड होगा उसको हम बाय कर लेंगे।
ओके।
अब सेकंड जो एंट्री आती है वो ये मेन रहता है। इसमें हम क्या करेंगे कि कॉल और पुट ऑप्शन का जो हमने मार्केट वॉच लिस्ट में हमने ऐड किया था वो 20 के अराउंड जो प्राइस रहती है उसको हम सेल कर देंगे।
हाँ।
ये आपको 9:25 टू 9:30 के बीच में ही करना है और जब भी आप रेगुलर करते हैं तो ये एक ही मिनट में हो जाता है।
आज। हाँ।
तो आपको ये लगेगा कि ये मैंने 20 जो प्राइस है वही क्यों चूज किया। तो आप जैसे जानते हैं कि मोर देन 75% ऑप्शन जो होते हैं वो ऐसे वर्थलेस ही एक्सपायर होते हैं।
हम्म।
दूसरा होता है कि more than 80% of the time market जो होता है वो रेंज बाउंड ही रहता है।
हम्म। हम्म।
तो हमने ऑप्शन जो है वो भी, तो इसमें क्या होगा कि हमारा डबल प्रोटेक्शन रहता है। तो आप स्टैंडर्ड डेविएशन आप जा, अगर आप स्टैंडर्ड डेविएशन जानते हो तो ये मोर देन 93% जो प्रोबेबिलिटी जो होती है यहाँ पे जब ये ग्रीन के एंड में जब होंगे, ओके, तो उसमें प्रोबेबिलिटी हमारी बढ़ जाती है।
जी।
तो मेरा जो टारगेट यही रहता है कि जब भी मैं पोजीशन लूँ तो मेरी ये साइड जो ग्रीन के एंड में जो है वहीं उसमें रहे।
जी। अच्छा।
या ये वाला जो पोर्शन रहता है इसमें रहता है। तो थीटा वैल्यू जो है 20, जब 20 का प्रीमियम होता है तो उसमें थीटा वैल्यू ज़्यादा होती है और डेल्टा और गामा जो होते हैं वो कंपेरेबल लो रहते हैं।
जी, समझ
इससे क्या होगा कि इंट्राडे अप और डाउन मूवमेंट जो होती है उसमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता, क्योंकि आप जानते हैं कि bank nifty जो है, जिसको कई लोग जो होते हैं वो इंडियन बिटकॉइन भी बोलते हैं, वो बहुत ही मूवमेंट देता रहता है।
ओके। हम्म।
तो रैंडम स्पाइक जो होगी वो आपके स्टॉप लॉस जो है उसको इफेक्ट नहीं करती है।
हम्म। ओके।
तो स्टॉप लॉस जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। तो स्टॉप लॉस जो है आपको trading प्लेटफॉर्म में ही रखना है, आपके माइंड में नहीं रखना है।
हम्म।
So immediate immediate after you selling, immediate after your selling order execute, आपको क्या करना है कि स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर जो है वो उसमें बाय का ऑर्डर उसमें डाल देना है।
सही बात है।
इसमें आपको ध्यान रखना है कि ये स्टॉप लॉस मार्केट जो होता है वो ऑर्डर डालना है। इसमें दूसरा स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर भी आता है, लेकिन वो आपको नहीं डालना है। ओके, और ये जो भी ऑर्डर वैल्यू जो रहेगा वो 2.5 time the price of execution, means कि आपने जो 20 रुपये में जो हमने सेल किया है तो उसका 2.5 टाइम्स जो होगा वो 50 रुपीज होगा।
ओके।
ये जो ऑर्डर है आपको वो डाल देने हैं। सो, आप बोलेंगे कि 2.5 जो है वो तो रिस्क उसमें बहुत बढ़ जाता है, लेकिन जो हमारे विन रेट जो है वो बहुत सारी, आप बोलोगे कि 2.5 टाइम्स का जो रिस्क है वो बहुत ही ज्यादा है, लेकिन जो हमारी विन रेट है वो मोर देन 75 है, तो we can afford this stop loss.
हाँ। और जो लिया हुआ वो?
नहीं लिया है उसमें कुछ नहीं करना है सर, जो भी हमने ले रखा है वो तो हमारे हेज ही है।
अच्छा, वो हम लोगों ने खाली मार्जिन बेनिफिट, वो हमने खाली मार्जिन बेनिफिट लेने के लिए किया है।
हाँ, वो मार्जिन के लिए लिया है, अदरवाइज जो है उसका कोई स्पेसिफिक रूल्स नहीं है।
अच्छा, तो वो गल जाएगा।
स्टॉप लॉस एडजस्टमेंट, हाँ नहीं, उसको इंट्राडे में तो वो नहीं गलेगा ना सर। अभी तो क्या हो रहा है कि कई बार जो है वो मार्जिन बेनिफिट के लिए कई बार जो बाय हमने किए उसकी भी वैल्यू कई बार अपने आप बढ़ जाती है, क्योंकि जो बड़े प्लेयर होते हैं वो बहुत ही बड़ी क्वांटिटी में उसको जो है ट्रेड करते हैं, कई बार उसकी वैल्यू भी बढ़ जाती है।
अच्छा अच्छा, तो आप बोल रहे हैं कि ये डेली आप कर रहे हैं, ये एक्सपायरी स्ट्रेटजी नहीं है।
नहीं, एक्सपायरी नहीं, डेली स्ट्रेटेजी, क्योंकि ज्यादातर ये रहता है कि वेनसडे थर्सडे जो होता है वो ऑप्शन में जो थीटा डीके होता है, लेकिन मैंने जो ऑब्जर्व किया है कि उसमें इवन मंडे और फ्राइडे भी होता है।
ठीक,
अभी आज का आप देखेंगे तो आज भी बहुत हुआ है थीटा डीके, और इवन फ्राइडे का मार्केट आप देखेंगे तो उस टाइम पे भी बहुत ही ज्यादा हुआ था। तो डेली इसमें होता रहता है, क्योंकि ये स्ट्रेटेजी ऐसा है कि आप कोई भी दिन ब्रेक कर देंगे तो ऐसा होगा कि आपको उस दिन ज्यादा प्रॉफिट भी मिलने वाला, तो डेली करना ही है इसमें।
सही, समझ गया।
ओके, अब जो स्टॉप लॉस हमने जो स्टॉप लॉस जो ऑर्डर हमने रखा है उसको हम एडजस्ट करेंगे, तो आपको 130 और 230 का जो है वो टाइम ध्यान में रखना है कि 130 पे आपको जो है जो भी आपने ऑर्डर जो डाले उसको थोड़ा एडजस्ट करना है, मॉडिफाई करना है। तो सपोज 130 पे जो भी आपने कॉल ऑप्शन जो सेल सपोज़ 130 पे जो भी कॉल ऑप्शन आपने सेल किया है उसकी प्राइस जो है वो 20 के घट के 16 हो गई है, तो आपको ये 16 का जो है 2.5 वैल्यू जो अराउंड 40 रुपीज रहता है, ये आपको स्टॉप लॉस जो है उसको डाल देना है।
हम्म।
तो जो पहले जो 50 रुपीज था वो अब 40 रुपीज हो गया है। अगर प्राइस इसकी ज्यादा रहती है, सपोज 16 की जगह पे 24 होता है तो उसमें एडजस्ट करने की जरूरत नहीं है।
अच्छा।
और सेम और सेम मैनर से आपको 230 में भी करना है कि 230 में जो भी हमने सेल किया है ऑप्शन उसकी जो प्राइस होती है उसको 2.5 टाइम्स से मॉडिफाई कर देना है।
हाँ हाँ।
तो ये इसलिए रहता है कि हाँ, कॉल और पुट दोनों साइड में सर।
तो हमने तो कॉल और पुट दोनों भी, तो दोनों ही करना पड़ेगा।
हाँ, दोनों में, दोनों में करना है। तो वो it takes around hardly half minute.
हम्म।
और एग्जिट कब करना है कि जब भी स्टॉप लॉस हिट होता है तब एग्जिट हो जाए, अपने आप वो ऑफ हो जाएंगे, या नहीं होता है तो आपको 350 टू 320 के बीच में एग्जिट होना है। इसमें कोई भी एडजस्टमेंट के ऐसा कुछ नहीं करना है। आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो दैट मीन्स कि वो कंप्लीट हो गया। तो
स्टॉप लॉस, एक मिनट, स्टॉप लॉस हिट होगा अगर एक साइड स्टॉप लॉस हिट हुआ तो? खाली कॉल में हुआ?
हाँ, वो मैं आता हूँ सर उस पर।
अच्छा अच्छा।
या तो जब भी स्टॉप लॉस हिट होता है तब क्या करना है आपको कि जो हेज ऑर्डर जो है सेम साइड का जो है उसको जो है आपको उसमें से एग्जिट हो जाना है। तो और दूसरी जो साइड का जो अपोजिट साइड का जो है उसमें आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, जो है ऐसे ही रखना है उसको, एक साइड को तो रखना ही है, क्योंकि जब इतना हम सेल करते तो रेंज जो होती है वो बहुत ज्यादा बड़ी होती है।
हम्म। हम्म।
सो जब भी स्टॉप लॉस जो है वो हिट हो जाता है तो एक साइड तो हमने एडजस्ट कर लिया, लेकिन जो दूसरी साइड जो है ना कि सपोज कॉल,
हाँ हाँ।
सपोज पुट, हाँ सपोज पुट साइड का जो है हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया है और हम पुट साइड से जो है वो एग्जिट हो गए, तो कॉल प्राइस की जो वैल्यू है वो, वो ऑब्वियसली डाउन हो गई आ जाएगी।
हाँ। हाँ।
तो वो जो आपकी डाउन जो आई है वैल्यू, तो उसमें आपको स्टॉप लॉस जो है, जो स्टॉप लॉस मार्केट जो हमने रखा है वो उसको एडजस्ट कर देना है कि सपोज हमने जब भी वो अपोजिट साइड का जो है वो हिट हो गया तो ये जो है वो 8 का ही है, तो उसमें हम जो ऑर्डर एडजस्ट करके उसको 20 पे ला देंगे।
हाँ करेक्ट। ओके। हम्म।
सो मोर टू मोर वो ब्रेक इवन पे ही आ जाता है।
ओके।
This is the example.
समझ गया।
एक्सपायरी डे में थोड़ा मॉडिफिकेशन है, सिर्फ दो ही, कि जो भी कॉल और पुट हम सेल करते हैं वो 20 से ज्यादा नहीं होने चाहिए।
हम्म।
दूसरे दिन में ऐसा था कि 20 का 21 होगा, 21 तक हम चलता है, लेकिन एक्सपायरी डे में थोड़ा सेफ ही प्ले करना है, क्योंकि जब ये वैल्यू जो 20 के आएगी तो वो जो मेन जो स्ट्राइक प्राइस होती है, मेन जो निफ्टी की वैल्यू होती है, bank nifty की वैल्यू, उससे कम नजदीक आ जाता है। तो इसमें हमें 20 से कम ही रखना है। 20 का अगर दो ऑप्शन है कि 21 और 70 है तो आपको 17 को ही चूज करना है। और दूसरा जो हम जो है जो उसमें 4 से 5 रुपए का बाय करते थे, इसमें हम 3 से 4 रुपए का बाय करेंगे।
ओके।
Okay sir.
तो जब भी आपका स्टॉप लॉस हिट होता है, ओके, तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि वो बहुत ही उनके मूड चेंज हो जाते हैं। आपको ये समझना जरूरी है कि trading जो है वो बिजनेस है और स्टॉप लॉस जो होता है उसको आपको फीडबैक की तरह जोना चाहिए, एज ए फेलियर नहीं जोना चाहिए। स्टॉप लॉस जो होता है उसको आपको फीडबैक की तरह देखना चाहिए, नॉट एज ए फेलियर। जो भी लूजिंग ट्रेड होते हैं वो सबसे बेस्ट टीचर होते हैं।
हम्म।
तो never miss a chance to evaluate yourself. तो जब भी आपका स्टॉप लॉस किया तो उसमें आपको कुछ ना कुछ तो सीखने को मिल ही जाएगा।
सही।
तो ये जो है मार्केट हमारे पास से ट्यूशन फी लेता है।
हम्म।
हम जब भी पेशेंट देखते हैं तो कई पेशेंट ऐसे होते हैं कि उनको अच्छा हो जाता है तो उनको हम हाँ दो एक बहुत ज्यादा टाइम नहीं देते, लेकिन जो पेशेंट ऐसे बोलते हैं कि Doctor साहब मुझे फर्क नहीं हुआ, इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है, तो उसको हम ज्यादा एनालिसिस करते हैं।
हाँ।
अगर पता नहीं चलता तो उसमें ब्लड टेस्ट भी कराते हैं, दूसरे रिपोर्ट भी कराते हैं, मीन्स उसका एनालिसिस ज्यादा देना चाहिए। तो आप ये जब भी ध्यान रखिएगा कि आपका स्टॉप लॉस हिट होता है और जिस दिन आपका लॉस होता है that is the best day to teach, और आपको कभी भी जो है लर्निंग का जो मौका जो है वो गंवाना नहीं चाहिए।
हाँ।
दूसरा जो मैंने साइकोलॉजिकल बात की उसमें आपको, आपको बताऊंगा कि जब भी स्टॉप लॉस हिट होता है तो आपको मार्केट को थैंक यू बोलना है कि थैंक यू जो भी है, मैंने आपने स्टॉप लॉस जो है उसको मेरा रिस्पेक्ट किया और मेरी जो है जो भी मार्जिन जो है मेरे जो मनी है वो बचा लिए।
सही बात।
दूसरा कि स्टॉक, दूसरा जो stock market जो होता है वो जीरो सम गेम होता है, मीन्स आपने लूज किया उसका मतलब कि सामने दूसरे ने किसी ने बेनिफिट लिया ही होगा, तो आपको जो भी वो पर्सन है उसको ब्लेस करना है।
हाँ।
इससे क्या होगा कि आपका बॉडी में जो होता है जो गुड हार्मोन्स होते हैं सीरोटोनिन और वो सब करके एंडोर्फिन और वो सब गुड हार्मोन्स होते हैं वो रिलीज होंगे, तो आपको ऐसा फील ही नहीं होगा कि स्टॉप लॉस हुआ है।
<laughs>
ओके, तो आपको कभी भी या कभी भी आपके सिस्टम को किसको ब्लेम नहीं करना है, और जो भी आपने स्टॉप लॉस जो है हिट हुआ दैट मीन्स कि आपने अपने रूल्स फॉलो किया है, तो आपको कॉन्ग्रेचुलेसन करना है।
<laughs> सही।
तो ये जब भी आप करेंगे तो आपको कभी भी ऐसा लगेगा ही नहीं कि स्टॉप लॉस हुआ है और आपका मूड जो है वो चेंज हुआ है। बाकी कई बार क्या होता है कि घर जब जाते हैं तो उनके फेस पे ही पता चल जाता है कि आज मार्केट में क्या हुआ है। ये मार्जिन,
सही है, सही है। ऐसा स्लाइड मैंने कभी किसी से नहीं देखा, बहुत ही प्यारा स्लाइड है।
तो
Thank you.
thank you, thank you sir. अभी तक ये बहुत सिंपल स्ट्रेटेजी सर, तो इसमें बहुत कुछ है नहीं। हम क्या करते हैं कि मैं एक समरी में एक मिनट में बता देता हूँ कि नाइन, नाइन फिफ्टी को हम मार्केट को देखते हैं, फिर जो भी बीस रुपए के जो कॉल और पुट होते हैं वो, और चार से पाँच रुपए के जो कॉल और पुट होते हैं उसको हम आइडेंटिफाई करते हैं, और ट्वेंटी और चार से पाँच रुपए के जो कॉल और पुट है उसको बाय करते हैं, ट्वेंटी वाले को सेल करते हैं और स्टॉप लॉस एडजस्ट करते हैं, और वन थर्टी, टू थर्टी पी एम जो है उसको स्टॉप लॉस को मॉडिफाई करते हैं और थ्री फिफ्टीन के अराउंड निकल जाते हैं।
जी।
दैट्स इट, इतना सिंपल सी रहता है। तो margin calculator है, तो ये जब हम अभी यूज कर रहे हैं ये पर्टिकुलरली उसमें सेवेंटी टू नाइन्टी थाउजेंड के अराउंड मार्जिन जो है वो यूज होता है।
सही है।
कैलकुलेशन में जाना है सर, कैसे जाने दो?
ओके। नहीं नहीं, जाने दीजिए सर, आगे बढ़िए बस।
ओके, चालू ही रखूँ ना मैं?
चालू रखिए सर, चालू रखिए।
Okay okay sir, right. तो bank nifty की जो लॉट साइड है वो 25 है। तो ये जो भी मैंने बनाया तो उसमें जब भी आपका एक साइड का स्टॉप लॉस हिट होगा तो आपका 0.5 टू 0.75% जो है वो लॉस होगा। ये हार्डली 1 टू 2 टाइम्स मंथ में होता है।
जी।
और अभी जो ये मार्केट चल रहा है वो ऑप्शन सेलर के लिए बहुत ही बेस्ट है।
जी।
मैं बोलूंगा कि गोल्डन टाइम है। जब two side stop loss hit होगा, बहुत रेयर केस में होता है, तो आपका जो है 0.9 टू 1.21% मैक्सिमम लॉस जो होगा।
हम्म।
और जब भी स्टॉप लॉस नहीं होता, मोस्टली जो ये होते हैं यही डेज रहते हैं, वो 0.25 टू 0.0, जब भी स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा, जो मोस्ट ऑफ द डेज में नहीं होता है, तो उस टाइम पे आपको 0.25 टू 0.55% के जितना रिटर्न उसमें मिलेगा।
जी।
मोस्ट ऑफ द टाइम जो होता है ये थर्ड ऑप्शन जो होता है वही हमें रहता है। तो सपोज ये one side stop loss hit होता है, उसमें एक सिमुलेशन मैंने किया है कि आपने बीस रुपए का जो है वो बाय किया था और स्टॉप लॉस आपका हिट हो गया है तो थर्टी रुपीज उसमें लॉस हुआ।
अच्छा। हम्म।
जो पुट बाय किया था वो फाइव का, वो बीस, हाँ ये,
बीस रुपए का सेल किया था। बीस रुपए का सेल किया था, पचास पे कट गया।
हाँ तो थर्टी रुपीज उसमें लॉस हुआ।
एकदम बरोबर है।
ओके, और जो हेज के लिए जो किया था वो फाइव में जो किया था तो उसकी वैल्यू दो तीन जो है वो बड़ी होगी, तो फोर हम सपोज बाय कर लेते हैं।
ठीक।
फिर कॉल सेल जो हमने ट्वेंटी पे किया था वो पर्टिकुलरली जब एंड होगा तब वो ट्वेल्व के अराउंड कैसा है, तो उसमें आठ का हमें बेनिफिट हुआ है। और ये जो बाय हमने किया था कॉल फाइव रुपीज में, उसमें थ्री वैल्यूज की हो गई तो माइनस टू, तो टोटल पॉइंट जो होते हैं उसमें ट्वेंटी पॉइंट का लॉस हुआ है। तो आप वो काउंट करेंगे तो पॉइंट फिफ्टी फाइव परसेंट के अराउंड जो नाइन्टी थाउजेंड का हम मार्जिन काउंट करें तो वो रहता है point seventy one percent seventy thousand का।
हम्म।
तो उसमें ये होता है कि अगर आपका टेन पॉइंट का लॉस होता है तो वो जो आपका रहता है वो point two seven five percent जो होता है वो इक्वल टू होता है।
हम्म।
ये जब भी या अब बोथ साइड जब हिट लॉस, ये जब भी दोनों साइड जब स्टॉप लॉस हिट होगा तो क्या होगा, तो एक साइड का तो जैसे हमने बीस में बाय किया था, फिफ्टी में किया तो माइनस थर्टी इसमें हो गया।
ओके, ओके।
फिर ये जैसे पहले में था ऐसा ही है।
हम्म।
तो कॉल साइड का जो है वो बीस में हमने सेल किया था और बीस में बाय। अब आप बोलेंगे ये कैसे हो गया है, तो जो स्टॉप लॉस एडजस्टमेंट में मैंने बोला था कि जब भी स्टॉप लॉस जो है हमारे एक साइड में हिट हो जाता है तो दूसरी साइड का जो भी हम का है उसमें हम एडजस्ट कर देंगे।
हम्म।
सो ये जो बीस का जो था वो जब एडजस्ट किया तो एट था, तो उसमें वो ट्वेंटी का ब्रेक इवन आ गया।
जी।
तो ऑलमोस्ट इसमें thirty four rupee, thirty four rupees का होता है, तो वो भी ये पॉइंट नाइन फोर।
जी।
तो this is the worst situation. Expiry day जो है वो तो अगर कुछ भी नहीं होता है, जो मोस्टली अभी हो रहा है कि आपके जो भी ऑप्शन जो है वो वर्थलेस होते हैं, तो ये मैंने बोला था बीस से नीचे ही करना है, तो हमने अठारह अठारह पे किया और ये तीन चार का हमने किया, तो ये जो है अराउंड पॉइंट एट परसेंट टू वन पॉइंट थ्री परसेंट के अराउंड उसमें अगर इंट्राडे में अभी जो मार्जिन बेनिफिट थोड़ा मिल रहा है तो उसमें इतना ही उसमें हो जाता है।
जी। जी।
जैसे हम कोई भी दवाई देते हैं तो उसकी भी साइड इफेक्ट होती है, तो ऐसे ये स्ट्रेटेजी की भी थोड़ी साइड इफेक्ट रहती है कि जब भी आपकी सडन मूवमेंट मार्केट में आ जाएगी शॉर्ट टाइम में तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा।
जी।
दोनों साइड जब रिस्क जो है वो बढ़ने लगेगी तो प्रीमियम जो है वो बढ़ जाएगा, और बहुत ही जो वाइल्ड मूवमेंट होती है तो दोनों साइड में स्टॉप लॉस भी हिट हो जाता है।
जी। जी।
अगर आपका ये है कि अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन आपको चाहिए कि नहीं मुझे तो दिन का या 2-3% मिलना ही चाहिए, तो ये स्ट्रेटेजी आपके काम नहीं करेगी।
जी।
इसका एक है कि इसमें प्रॉफिट जो होता है वो लिमिटेड रहता है।
जी।
इसमें काम कब नहीं करना है, तो मेरा ये सिंपल रूल्स है कि जब मैं क्लिनिक में छुट्टी रखता हूँ तब ये जो है स्ट्रेटेजी नहीं करना है, क्योंकि उस दिन कुछ भी सोशल फंक्शन, कॉन्फ्रेंस की फैमिली के साथ वेकेशन रहता है, या फिर day before the major event की सपोज बजट कैसा होता है या इलेक्शन रिजल्ट होते हैं तो उसके प्रीवियस डे में थोड़ी जो ऑप्शन का प्रीमियम जो होता है वो डेज में भी दोनों साइड बढ़ने लगता है। अदरवाइज ये स्ट्रेटेजी जो है वो डेली करने की रहती है। तो ये विवेक जी जो है वो आज का ही जो है वो एग्जाम्पल मैंने लिया है फिफ्थ जुलाई का।
जी।
ओके, तो इसमें मार्केट जो है आपने देखेंगे कि ये जो है मार्केट वो आज नीचे से चालू करके ऊपर ऑलमोस्ट जो है आज वो अप ट्रेंडिंग ही मार्केट था।
हम्म।
ओके, तो इसमें भी आप देखेंगे कि ये जो है वो पर्टिकुलरली पुट साइड का है, तो यहाँ पे हमने उसको 1815 के अराउंड 925 को जो है वो सेल किया था।
जी।
ये पूरे दिन क्योंकि अप ट्रेंडिंग मार्केट था तो ये तो ऑब्वियसली होना ही था, लेकिन आप कॉल साइड पे आप देखेंगे तो भी इसमें जो है आप देखेंगे कि पूरे दिन जो है ये डाउन ही गया है।
जी।
ओके, 925 को हमने किया था, तो उसके बाद भी ये धीरे धीरे करके इसकी जो वैल्यू है वो कम ही हुई है। राइट, सो ये मंडे मार्किंग जनरली इसको जो होते हैं वो नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटेजी बोलते हैं, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है क्योंकि ये तो अभी आज को ये डायरेक्शनल ही था मूव, फिर भी ये स्ट्रेटेजी काम किया है।
जी।
तो मेन मैं बोलता हूँ कि जब भी स्लो मार्केट होगा कि ये भी ट्रेंडिंग हुआ है लेकिन ये स्लो में ही ट्रेंडिंग हुआ है, उसका मतलब कि ये स्ट्रेटेजी आपको काम करेगी।
हम्म।
अगर इतना जो परसेंटेज है पिछले शुरुआत के 15-20 मिनट में ही मार्केट जो कवर कर लेता है तो डेफिनेटली हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा।
जी।
तो ये आज का जो है,
अच्छा, अलार्म लगा रखे हैं आप, क्या बात है।
ये जो अलार्म जो रहते हैं ना वो 130, 230 और 350 का, तो ये आपको लगाना जरूरी रहेगा है, क्योंकि क्या होगा कि अगर आप अपने बिजनेस में बिजी रहते हैं और ये मिस हो जाता है ना तो कई बार उसमें रहता है, तो आपको कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं छोड़ना है कि कहीं से भी आपको जो है स्ट्रेटेजी जो है आपकी वो चेंज हो जाए।
सही।
ओके, तो आज मैं 925 टू 930 का जो है ये जो मैंने किया था, ये जो 33,700 का पुट ऑप्शन 80-20 में सेल किया, 36,100 का कॉल ऑप्शन मैंने 19 में सेल किया, और ये दोनों जो है 4.35 के बाय कर लिए मैंने।
जी। हम्म।
अब ये जो था मार्केट का, हमको पर्टिकुलरली 130 को हम जब भी देखेंगे, जब भी ये ऑर्डर एग्जीक्यूट होता है तब हम जो स्टॉप लॉस जो होता है, स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर जो है ये मैंने लगा दिया है।
जी।
तो आप देखेंगे कि स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर जो है 47 और 45 पे है, ये अलार्म है।
हम्म। हम्म।
अब 130 और 230 पे जो है उसको हम मॉडिफाई कर देते हैं।
हम्म।
230 का जो रहता है उसमें कॉल और पुट ऑप्शन की आप प्राइस देखेंगे तो उसको 2.5 से मल्टीप्लाई करके ये 30 और 37 के अराउंड आ गए। तो जो 50 और वो था तो अभी रिस्क जो है हमारा कम हो गया। तो उसके बाद मार्केट कुछ भी मूवमेंट देता है तो ओवरऑल रिस्क हमारा कम हो जाएगा।
जी।
और लास्ट में जो ये हमने जब डे एंड हुआ तब ये जो था कि जो हमने 18-19 का जो बेचा था वो 12.65 और 10.9, तो आप देखेंगे कि मंडे में इतना ट्रेंडिंग मार्केट होने के बाद भी ये आपका दोनों साइड का जो है ओके प्रीमियम जो है वो काफी कम हुआ है।
जी। हम्म।
और ये 2.792 तो जो 4.5 में हमने सेल किया था तो इसमें थोड़ा लॉस रहेगा।
जी। जी।
सो, ये मंडे का एग्जांपल हो गया। अब फ्राइडे का ये जो है कि ट्वेंटी फिफ्थ जून का है, तो इसमें भी आप देखेंगे कि मार्केट जो है वो ऑलमोस्ट उसमें ट्रेंडिंग में ही था, लेकिन यहाँ पे भी एक चीज है ना, ये मैंने जो ग्रीन कलर दे रखा है दैट मीन्स कि मार्केट उस दिन प्लस था।
हम्म।
यहाँ जो रेड साइड में है ये पुट का है और ग्रीन साइड है ये कॉल का है।
हम्म। जी।
ओके, सो इसमें ये तो बहुत सिंपल था, लेकिन ये जो स्लाइड है जो कॉल ऑप्शन का जो है वो मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप देखेंगे कि यहाँ पे मार्केट जो है वो डाउन ही कॉल साइड पे चल रहा था, लेकिन ऑल ऑफ सडन ये जो 13-14 जो था वो 28 के अराउंड हो गया।
हम्म।
ओके, लेकिन ये जो हमने जो बोला था मैंने कि 130 के अराउंड हम उसकी प्राइस जो है 2.5 करते, तो इसका सपोज ये 14 पे भी होगा तो भी ये स्टॉप लॉस जो है वो हिट नहीं होता, क्योंकि 130 के बाद मार्केट में मूवमेंट जो होती है वो काफी सडन आती है और स्पाइक भी आ जाता है, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ही पर्टिकुलरली वो जो रूल्स हमने बनाया है।
हम्म। हम्म।
फिर ये 28 जून का मंडे का मार्केट है, ये पर्टिकुलरली डाउन था, अब खुल के ये पूरा डाउन में ही हुआ था, तो उस टाइम पे भी दोनों साइड पे जो है कॉल और पुट में जो है वो हमारा बेनिफिट हुआ था। फिर 29 जून का भी मार्केट जो है ये open is equal to low, generally ऐसा मार्केट होता है तो उसको हम पूरा ट्रेंडिंग मार्केट ही बोलता है कि मार्केट ने ओपन होके उसका लो बनाया था, ऑलमोस्ट लोअर रेंज पे ही ये जो है वो क्लोज हुआ था।
हम्म।
फिर भी आप देखेंगे कि दोनों साइड में जो है पूरा थ्रू आउट द डे जो है वो प्रीमियम डिके ही हुआ है, कॉल और पुट दोनों साइड में। तो ये एक जो स्ट्रेटेजी जो है उसकी ये ब्यूटी रहती है। वेनसडे जो था इसमें भी थोड़ा डाउन था, लेकिन अप डाउन।
आपका आपका क्या एक्सपीरियंस Doctor साहब, आपका एक्सपीरियंस क्या रहा है कि कौन सा दिन ये काम नहीं करना चाहिए, ऐसा कोई एक्सपीरियंस?
हाँ आ, ऐसा स्पेसिफिक पहले ऐसा था कि मेरे जो स्टॉप लॉस होते थे वो ज़्यादातर मंडे को ही हिट होते थे, तो फिर उसको मैंने देखा कि ऐसे क्यों होता है, तो जो स्ट्राइक प्राइस और उसका जो स्टॉप लॉस है उसमें थोड़ा मैंने इवेल्युएट किया।
हाँ।
लेकिन अगर आप इनिशियली वो लास्ट में एक स्लाइड में आता हूँ सर मैं, उसमें वो एक बनाई रखी है, वो मैं बताता हूँ।
जी जी। जी जी जी।
तो इसमें भी साइड वे होके डाउन गया मार्केट, लेकिन उस टाइम पे भी दोनों साइड पे जो है प्रॉफिट हो रखा है। ये तो पूरा रेंज बाउंड ही मार्केट था, तो उसमें तो कुछ देखने का सवाल ही नहीं रहता है।
जी।
सेकंड जुलाई फ्राइडे, ये जो फ्राइडे जब ज़्यादातर जो बिलीफ रहती है कि उसमें डीके नहीं होता है, तो इसमें आप देखिए कि मार्केट जो था अप ही था, लेकिन दोनों साइड में जो है कूल कॉल और पुट दोनों साइड में जो है अच्छा खासा जो है वो डीके हुआ है। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है कि जब स्टॉप लॉस जो है, ये नाइन जून की जो स्लाइड है, नाइन जून ट्वेंटी वन, उसमें एक साइड में स्टॉप लॉस जो है वो हिट हुआ था।
जी।
तो इसमें क्या किया था मार्केट ने कि थोड़ा अप होके फिर ऑल ऑफ सडन ये डाउन हो गया था।
हम्म।
आप देखेंगे यहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड से ये बहुत ही नीचे थर्टी फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेटली बीस तीस मिनट में इसने टू परसेंट का मूव दे दिया था। तो ये जब ऑल ऑफ सडन हुआ तो पुट साइड का जो हमारा जो स्टॉप लॉस था वो हिट हो गया था। आप मानेंगे नहीं, लेकिन वो जो भी स्टॉप लॉस हिट हुआ मेरा वो 55 के राउंड, उसका जो प्रीमियम है वो 296 का राउंड वो गया था।
हम्म।
तो अगर वो आप स्टॉप लॉस नहीं रखते तो इसमें लॉस बहुत ही ज्यादा हो जाता है।
वाह।
तो आप सोचेंगे कि इतना मूवमेंट बहुत ज्यादा नहीं है फिर भी क्यों बढ़ गया है, क्योंकि ये बहुत सडन मूवमेंट है।
हम्म।
तो वो गामा जो इफेक्ट होती है, अगर आपको ग्रीक्स जो है वो पता रहता है, तो डेल्टा और गामा दोनों बढ़ जाता है, तो मार्केट यही सोचता है कि ये स्पीड से ही वो गिरने वाला है, तो उसकी वजह से वो स्टॉप लॉस हिट हो गया था। लेकिन ऐसे दिन के लिए ही हमें प्रिपेयर रखना है। तो उसमें ज्यादातर ये जो स्ट्रेटेजी उसमें मिस्टेक हम क्या करते हैं कि हम क्या करते हैं कि जब भी bank nifty में सडन मूवमेंट आता है तो हमें फियर आ जाता है कि जो प्रॉफिट हुआ है वो लॉस हो जाएगा, तो हम प्रीमेच्योरली पोजीशन जो होती है उसको क्लोज कर देते हैं, या फिर स्टॉप लॉस ऑर्डर जो होता है उसको हम फ्रिक्वेंटली चेंज करते हैं।
हम्म।
कई बार फियर ऑफ प्रॉफिट लॉसिंग होता है तो हम उसको प्रॉफिट को अर्ली बुक कर देते हैं, तो और कई बार हम एडजस्टमेंट करता है।
हाँ। हम्म।
ये कुछ भी आपको नहीं करना है। और स्पेसिफिक जो होता है कि जो आपका एम टू एम है वो रेगुलरली नहीं देखना है।
हम्म।
एक बुक जो मैंने पढ़ी थी उसमें था कि आप जितना टाइम स्क्रीन को कम देंगे इतना आपकी प्रॉफिटेबिलिटी है वो बढ़ जाएगी।
हम्म।
दूसरा कि मार्केट टाइम के दरमियान आपको सोशल मीडिया, न्यूज चैनल के ऐसा कुछ भी नहीं देखना है, क्योंकि इसमें क्या होगा जब भी आप देखेंगे तो एक बायस बन जाता है कि नहीं किसने बोला कि ये तो अब बढ़ने वाला है, अगर आप शॉर्ट में हो तो आप उसको क्लोज कर देंगे।
सही बात। सही है।
तो ये आपको बहुत ही ध्यान रखना है। तो ये स्ट्रेटेजी, आप कोई भी स्ट्रेटेजी कब करते हैं तो उसमें स्टेप बाय स्टेप अप्रोच में क्या करना है कि आपको ये जो स्ट्रेटेजी कोई भी है तो उसको पहले पेपर ट्रेड करना है और फिर एक लॉट से ही आपको स्टार्ट करना है।
ये जो है कोई भी आप स्ट्रेटेजी जो है तो उसमें आपको पहले अच्छे से समझ लेना है, फिर डेली 14 डेज के लिए आपको एक पेपर में लिखना है और उसको पढ़ना है।
हम्म।
इससे क्या होगा कि जब भी हम आप लिखते हैं तो हमारी बहुत सारी सेंस जो होती है उसमें काम करती है और ब्रेन जो होगा उसको पता चल जाएगा कि नहीं ये जो भी बंदा है वो बहुत ही पर्टिकुलरली स्ट्रेटेजी के बारे में सीरियस है, तो उसमें मुझे फॉलो करना ही है। तो एक थोड़ा साइकोलॉजिकल ये थोड़ा साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट रहेगा कि जो भी आप स्ट्रेटेजी है आपको ट्रस्ट है और आपने उसको लगता है कि ये फेथ है, ये चलने वाली है, तो आप इस तरह से आप जो है अपनी स्ट्रेटेजी को इस्तेमाल करिएगा और आपको कॉन्फिडेंस आएगा, तब धीरे-धीरे जो है वो क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं।
हम्म। जी।
दूसरी बात है कि जब भी आप स्ट्रेटेजी जो है उसको आप एग्जीक्यूट करते हैं तो आपके माइंड में क्या चल रहा है, आपने ऐसा क्या किया, कौन सी इंपल्सिव थॉट आ गए उसकी वजह से आपने रूल्स जो है वो ब्रेक कर दिया, उसको आप नोटिस करिए। और जब भी आप ऐसे जो इंपल्सिव बिहेवियर है उसको आइडेंटिफाई करेंगे तो आपको पता चलेगा कि नहीं ये मैंने गलत किया था।
हम्म।
तो उसकी आपको नोट बनानी है कि, कि कौन-कौन से मैंने गलत किया, क्या किया।
हम्म।
क्योंकि क्या होता है कि आप पेपर trading करते हो और लाइव trading करते हो वो डिफरेंट होता है। पेपर trading में इमोशन नहीं होते, जैसे डॉक्टर्स में होता है कि हम पढ़ाई करते हैं उसमें कोई, लेकिन जो सर्जन्स होते हैं वो जो लाइव पेशेंट पे सर्जरी करते हैं तो उस टाइम पे वो बहुत सारे इमोशंस जो होते हैं वो काम करते हैं।
हम्म।
तो दोनों चीज जो होती है वो अलग ही रहती है, राइट।
हाँ।
और जब भी आपको ऐसा लगता है कि आप थोड़े डिस्कम्फर्ट हो रहे हो, ऐसा कुछ भी है, तो आपको 5-1 मिनट के लिए डीप ब्रीदिंग करना है, तो आपको बहुत ही अच्छा फील होगा।
हाँ, सही बात।
सो मार्केट में जब बोलते हैं कि कोई होली, होली ग्रेल जो सिस्टम जो है वो नहीं है, लेकिन मैं बताऊंगा कि एक सिस्टम जो होली ग्रेल है उसमें आप डेफिनेटली जो है पैसा बनाएंगे। वो यही है कि आपको अपनी जर्नी है विद इन योरसेल्फ स्टार्ट करनी है, आपको अंदर ज्यादा देखना है, क्योंकि ज्यादातर जो भी मिस्टेक होती है वो अंदर ही रहता है।
हाँ।
मार्केट तो हमेशा सही रहता है, मार्केट में दूसरे लोग पैसा बना रहे हैं उसका मतलब कि गलती जो है वो मार्केट में नहीं है, हमारे में ही कहीं पे है।
हम्म।
तो आपको फाइंड आउट करना है कि आपको सक्सेसफुल जो है वो कैसे ट्रेड करना है विथ मेंटल पीस एंड आपको आपके साथ ही कम्पीट करना है।
हम्म।
तो ये सिंगल होली ग्रेल है वो मार्केट में काम करती है।
सही बात।
तो लास्ट में बताऊंगा कि इसमें क्या टेक अवेज रहते हैं कि आपको तो trading जर्नल के साथ आपको जो इमोशन होते हैं उसकी भी जर्नल रखनी है, और जैसे बताया मैंने कि आपको मेडिटेशन रेगुलरली करना है और एक्सरसाइज भी करना है, ग्रेटिट्यूड जो है वो भी प्रैक्टिस करना है।
हम्म।
आप जो है अगर
हम्म।
आप अगर जानते हो कि जो सदगुरु जो है वो माइंड के रिलेटेड बहुत बताते हैं, उनका एक कहना होता है कि माइंड जो होता है उसको मतलब मकरंद भी बोलते हैं, जो मंकी का नाम दिया है कि वो एक जगह पे बैठता नहीं है।
हम्म।
तो आप मेडिटेशन करेंगे तो वो ये जो है आपका माइंड जो है वो जो बहुत ही उछल कूद करता है उसको आप कंट्रोल कर सकेंगे।
हाँ।
ओके। और जब भी आपका डे एंड जो रहता है तो उसमें आपको जो bank nifty की जो प्राइस मूवमेंट है उसको देखना है, आपने स्ट्रेटेजी के कैसे काम किया, तो उसमें देख आपको जो है वो उसको नोट करना है। और हमेशा आपको ये करना है कि आप ये स्ट्रेटेजी को कैसे इंप्रूवमेंट कर सकते हो, क्योंकि हर एक जो मार्केट कंडीशन है उसके हिसाब से स्ट्रेटेजी जो है उसमें थोड़ा प्लस माइनस आप उसको जो है वो बेटर बना सकते हो। और आपको जो भी ट्रेड लेते हो तो उसके लिए आप ही रिस्पॉन्सिबल हो, किसी और को आपको जो है वो ब्लेम नहीं करना है।
ये जो मेरे ऑब्जर्वेशन है कि जो मंडे और फ्राइडे जो है उसमें थोड़ा डायरेक्शनल मूव ज्यादा आता है।
हम्म।
तो अगर आप इनिशियली स्टार्ट कर रहे हो तो ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे को आप करिए, आप कॉन्फिडेंस हो जाते हैं, उसके बाद आप दूसरे दिन में जा सकते हो।
हम्म।
और ये स्ट्रेटेजी जैसे बताया मैंने कि डेली करना है और फ्राइडे में भी टाइम डीके होता रहता है। जब भी इवेंट डे होता है, आपको कॉन्फिडेंस लूज मीन्स कम रहता है, ऐसा कुछ भी होता है तो आप अपनी पोजीशन साइज जो है वो कम कर सकते हो। अब ये स्ट्रेटेजी जो है ऐसा नहीं कि आपको यही फॉलो करना है, आपके जो भी बिलीफ है, अगर आप किसी और में भी एक्सपर्ट है तो ये जो स्ट्रेटेजी है उसको आप वेरिएशन और जो क्रिएटिविटी के अनुसार आप जो है उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। जैसे कि आप पर्टिकुलरली लो प्राइस से पहले स्टार्ट करिए, 20 की जगह पे 10-15 का भी सेल जो है वो करके आप उसका कॉन्फिडेंस बढ़ा सकते हो। अगर आपको लगता है कि डायरेक्शनल मूव है तो आप जिस साइड में है उस साइड पे कम आप कॉल या पुल सेट करिए और दूसरे साइड में आप ज्यादा भी सेल कर सकते हैं। सो इसमें बहुत सारी वेरिएशन आप अपने हिसाब से होता है।
जी।
तो ये जो डॉट दिया है मैंने ये है कि this is never ending. Okay, तो लास्ट में मैं बोलूंगा कि a quiet mind is all you need.
जी।
Thank you Vivek ji.
So sweet, so sweet. बहुत ही प्यारा प्रेजेंटेशन और इतने प्यारे ख्यालात है आपके that clearly comes out of your experiences of life. मजा आया, बहुत मजा आया।
Thank you, thank you sir, thank you very much.
Doctor साहब का ट्विटर हैंडल है Dr. Gaurav Patel. ये ट्विटर वाला ही है ना Doctor साहब?
हाँ, ट्विटर वाला, लेकिन ज्यादा मैं ट्विटर पे एक्टिव नहीं रहता हूँ सर, सोशल मीडिया और उसमें थोड़ा कम एक्टिव रहता हूँ। राइट। और या राइट, राइट।
अच्छा ही है, एक्टिव रहिए भी मत। <laughs>
<laughs> राइट,
जो कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं Doctor साहब। और दोस्तों ये वीडियो रिकॉर्ड करने का सिर्फ एक, एक उद्देश्य है, स्ट्रैटेजी शेयर करना नहीं है उद्देश्य। देखिए क्योंकि आज ये स्ट्रैटेजी है, दो महीने बाद गौरव जी कोई और स्ट्रैटेजी पे काम करेंगे, हो सकता है ये काम ना करे। उद्देश्य था आपको होलिस्टिक पिक्चर देना कि लाइफ एज अ ट्रेडर कैसे जिया जा सकता है, हर तरीके से जिया जा सकता है। Doctor साहब ने कितने अच्छे तरीके से अडॉप्ट कर लिया और ही इज इन टू इट, तो अपने भी कर सकते हैं। Gaurav, Gaurav ji, thank you so much for this awesome, awesome.
या या thank you sir. या थैंक यू.